राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय सात Gyan Vigyan Yogo का श्लोक 28 देखते हैं। पहला चरण, ये शा, शा के ऊपर है अनुस्वार आधा म, ये शाम, त्व आधा त व पूरे के साथ त्व, इसके बाद आधा न तो त्वन, क्या पढ़ेंगे त्वन, त पूरा त में अमिक्स करेंगे त्वंत, ग त पूरे पूरे अक्षर दोनों में अमिक्स करेंगे गत, शब्द पूरा होने के बाद अनुस्वार आधा म, गतम पाप, शब्द पूरा होने के बाद अनुस्वार आधा म, पापम। पहला चरण रिपीट, येषां त्वन्तगतं पापम। दूसरा चरण, ज, ज में अमिक्स करेंगे ज नाना, जनाना, शब्द पूरा होने के बाद अनुस्वार आधा म, जनानाम पुण्य, य में अमिक्स करेंगे पुण्य, क में अमिक्स किया क, म के ऊपर है आधा र, इसको राइट साइड में देखेंगे ऊपर मात्रा आधा र और म पूरा, क के साथ आधा र कर, म कर्म, णा के साथ आधा म णाम, कर्मणाम। दूसरा चरण रिपीट, जनानाम पुण्य कर्मणाम। पहला और दूसरा चरण साथ में, येषां त्वन्तगतं पापम जनानां पुण्य कर्मणाम। तीसरा चरण, ते द्वंद्व, ये शब्द हमने 27वें श्लोक में भी, 7वें अध्याय के 27वें श्लोक में भी देखा। क्या है इसका मतलब? द्व, द्व का अर्थ हुआ आधा द और व पूरा, ठीक है, इसको पढ़ेंगे द्व। अब द्व के बाद आधा न तो द्वन, क्या पढ़ा? द्व, द्वन, फिर वापस क्या द्व, तो द्वंद्व, द्वंद्व। मोह, ह में अमिक्स करेंगे मोह, निर, नी के साथ आधा न निर, मुंह के साथ आधा का मुक्ता, निर्मुक्ता। तीसरा चरण रिपीट, ते द्वंद्व, ध्यान से, द्वंद्व मोह निर्मुक्ता। चौथा चरण, भ में अमिक्स करेंगे भ, ज के साथ आधा न भजनते, माँ के साथ अनुस्वार, माँ पर है अनुस्वार आधा म, माम, माँ नहीं है ये हिंदी का, माम है, माम। द के नीचे री की मात्रा, इसको राइट साइड में देखेंगे द्री यानी द आधा और नीचे है री से ऋषि की मात्रा, इसको पढ़ेंगे द्री, दृढ़ से ढक्कन, दृढ़।
व्र व्र का अर्थ हुआ व आधा, और ये जो मात्रा दिख रही है ये र पूरा, इसको पढ़ेंगे व्र, व्रता, आ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे हा, व्रताहा, दृढ़ व्रताहा। चौथा चरण रिपीट, भजन्ते माम दृढ़ व्रताः। तीसरा और चौथा चरण साथ में, ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ता भजन्ते माम दृढ़ व्रताः। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। येषां त्वन्तगतं पापं जनानां पुण्यकर्मणां ते द्वन्द्वमोह निर्मुक्ता भजन्ते मां दृढ़व्रताः। एक बार वापस। येषां त्वन्तगतं पापं जनानां पुण्यकर्मणां ते द्वन्द्वमोह निर्मुक्ता भजन्ते मां दृढ़व्रताः। दृढ़व्रताः, ठीक है। अब श्लोक का अर्थ देखते हैं। इससे पहले हमने श्लोक में देखा था कि भगवान को हमारे भूत में, भविष्य में और वर्तमान में जो भी प्राणी है उन सबको भगवान जानते हैं। लेकिन हम जैसे मनुष्य क्यों नहीं जान सकते? क्योंकि हम राग और द्वेष के कारण इस संसार की किसी चीज को अपने सुख का कारण समझते हैं तो उसको पाने की इच्छा करते हैं, और जिससे हमें ऐसा लगता है कि इससे हमें दुख होगा उससे हम द्वेष करते हैं, और उस राग और द्वेष के द्वंद्व से मोहित होकर हम बार बार जन्म मरण के चक्कर काट रहे हैं। ये भगवान ने पिछली बार बताया श्लोक 27 में। अब हम 28वें श्लोक में क्या देख रहे हैं? ये शाम, ये शाम यानी जिन, त्वंत, त्वंत इसमें आ रहा है त्व, यहाँ पे आएगा तू, एक अलग निकलेगा तू यानी परंतु, और अंतगतम यानी नष्ट हो गए हैं, क्या? पापम, पाप, ठीक है, जिनके, परंतु जिनके पाप अंतगतम यानी अंत हो गया है, क्या हो गया अंत? नष्ट हो गए पाप। जनानाम पुण्य, जनानाम यानी मनुष्यों के, पुण्य कर्मणाम पुण्य कर्मा मनुष्यों के, तो जिन, परंतु जिन पुण्य कर्म करने वाले मनुष्यों के पाप नष्ट हो गए हैं, ते वे द्वंद्व मोह निर्मुक्ता, द्वंद्व यानी राग और द्वेष, कि ये मेरे सुख का कारण है और ये मेरे दुख का कारण, इस द्वंद्व के मोह से निर्मुक्ता यानी उससे बिल्कुल रहित हो गए हैं। भजनते, भजते हैं, माम मुझे, दृढ़ व्रता यानी दृढ़ व्रती होकर, मतलब पक्का निश्चय करके, दृढ़ यानी पक्का, ठीक है। तो भगवान ने बोला था कि जो राग और द्वेष के संसार की ये चीज मुझे सुख दे रही है और ये मुझे दुख दे रही है, इसके अनुसार अपन इच्छा करते हैं, राग करते हैं और द्वेष करते हैं, जिसके कारण अपने विवेक का सदुपयोग करके परमात्मा में न लगकर केवल संसार के भोग में फंसे रहते हैं। लेकिन भगवान ने बोला कि जिनके पुण्य क-, लेकिन जिन पुण्य कर्म करने वाले मनुष्यों के पाप अंतगतम यानी नष्ट हो गए हैं, वे द्वंद्व मोह से, मतलब इस राग और द्वेष के चक्कर से निर्मुक्त यानी बिल्कुल रहित हुए मुझे दृढ़ व्रती होकर यानी पक्का निश्चय करके भजते हैं। पक्का निश्चय क्यों? कि मुझे अब संसार के भोगों से दूर रहना है, मुझे केवल परमात्मा में ही लगना है, बस परमात्मा की प्राप्ति इस मनुष्य शरीर को पाकर करनी ही है। अविनाशी सहज सुख राशि हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।